हेलो स्टुटेंट आज मैं डिस्क्स करने दाए क्लास 11 का फॉस्ट मैंनेटिक श्याप्टर या इस सेट तो उठाएं कोपीपन और मेरे साथ खुरू हो जाएं नोट्स पनावाएं घसा च ताएं से वादिस्ट करें ने च तो सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब शर्टर के लिए तर था तर उदेंट तर उच्ट्ट्स और देट्स कार्ण सेट तो कलेक्शन का मतलब तो सभी बच्चे समस्ते हैं पर एक्यम्पल कलेक्शन आप बुक्स कलेक्शन आप स्टाम्स कलेक्शन आप एंग्शन आप नवल्स पी गेट टुगेदर तो है और टेक्स का कलेक्शन है बट वेल डिफाइन वेल और नहीं है पी वेल डिफाइन और वेल और का मीनिक समस्ते हैं जैसे जैंगली सबीनों किक्रिट को इंट्रेश्ट रखते ही तो मैंने ऐसा का कि कलेक्शन आप पाई ग्रेक्टेस्ट टेस्ट्रिक्ट बांट कलेक्शन आप फाईप ग्रेक्टेस्ट बांट स्मयन आफ टेस्ट क्रिकेट तो पहले स्टुरेंट में आपसर दिया पहले स्टुरेंट में वला सचिंते मिलकर राहूं द्रेबल ब्राइन नारा इस्टीव इसमें शौरोगों में स्टुरेंट था उसने कुछ ऐसा अंचर दिया जाबेज मियादार जैक्स तैलेस इस्टीव स्मिथ विराट कोली निवराज सिंग थर्ड इस्टुरेंट में पुछा उसने का सर्फ पाइब रेटेस्ट था क्रिक्शन वीमियर रिचर्स एलन गोरन पर शचिन तेटर कर विराट कोली रिकी पॉंडिक तो यह विए सभी क्रिटेस्ट प्रेट्समेंट है डिफनेटली एक क्लेक्शन है इसका मतलब है कि यह जो कलेक्शन है वह वेल डिफाइन वेल और नहीं है अब अगर मैं ऐसी है इसकी प्लेश पर ऐसा कहता करेक्शन और फाइव ग्रेटेस्ट बैस्टमान और प्रेस्ट ट्रिकेट हिस्ट्री कि वहाइड दीमेड मोर दैन 12,000 लुक्स तो देन अब जितने भी क्रिकेट के जानकार है जिनको क्रिकेट का अच्छा नालिच है उन सभी का वियो सेम होगा उन सभी का अंज़र सेम होगा और कलेक्शन मनाते हैं सबसे पहला नाम आता सचिन तेमिल कर देन जैक्स कैरेस देन रहो द्रवन देन तो कहने का मतलब अब कलेक्शन में केवल वो पैसमानी आएंगे जिनों ने 12,000 से मोरल मनाए गए तो ऐसा क्लेक्शन वेल डिफाइंड हो गया वेल और हो अगर किसी को डाउट है तो मैं बन बोले क्यांपल देता हूं जैसे किसी ने ऐसा क्या दिया क्लेक्शन ओप रिचेस्ट पर्शन अ क्लेक्शन ओप टेन रिचेस्ट पर्शन और प्रेया ग्राश तो क्लाफ में बैठे हुए डिफिरिट इस्टूरेंट का भी अलग होगा कोई अपने मोल लेके किजी पर्शन का नाम लेगा कोई अपने रिलेक्टिव का नाम लेगा बट अगर इसको वेल डिफाइन कर दूँ वेल अरर कर दूँ कहीं ऐसा कह दूँ क्लेक्शन ओ तेंड रिफिचेश्ट पर्शन और रागराच को दिफोजेट मैक्सिमम इंकम टैक्स इन 2019 तो ये वेल डिफाइन हो गया ये रिकार्ड में दर्च है अब उसी के कोड़िक जिसने मैक्सिमम इंकम टैक्स पेट किया है वो रिफिचेश्ट है तो सच क्लेक्शन वेल डिफाइन वेल और ये कांस्टिूट करेगा से तो सिफ क्लेर हो गया होगा सिफ का मीनिंग क्लेक्शन और ओब्जेक्ट और तिंग्स अंडर असर्टिन कंडिशन राइट अब सिंपल में बात करें कि इसी सेट का रिफिजेंटेशन कैसे करीं तो मैंने एक क्लेक्शन ले लिया क्लेक्शन हो गया वेल डिफॉइंट है वेल आडर है और है क्लेक्शन आफ इंग्लेज अल्फाब है कुछ सिंपली आप क्या से रिफिजेंट करना है एक सर्टेन कर्णिशन के एक एक आप आफजित का क्लेक्शन करना है उन करेंट के हुए एलिवेंट को आपने ऐसे बेंटिक अंदर क्लोज कर दिया और उनके वीज कामा पर यूज कर दिया अब यह जो क्लेक्शन के हुए आपजेक्शन थे यह बंगा है इलिवेंट अग्या इस साइन का मिनिक समधिये यह साइन कराता है विलाउंच तो जैसे इसमें से कोई इलिमेंट लेड़ों सब्सक्राइब को लेड़िया तो इस सेट एक को बिलाउंग करता है इस सेट का इलिमेंट है तो इसको लिखेंगे इस बिलाउंच टू ए बत अभी इलिखावेट एस की बात करते थे एस इस कैलेक्ट किये हुए आपजेक्ट में नहीं है तो एसा बिलाउंच का साइन मनाते है उसको करते थे तो इस तो इस नॉट बिलाउंच तो एक राइट नव सिटाप को क्लेक्ट के रहें हुए इनमेंट को क्या मेंदें इस अब दिखेंगे इनमेन उनको थे लिख एक टेंगे रहे एक शोच करते ही पर कमा लागा नेंगे नौ अब रिप्रजेंटेशन और सेट अब डिसक्स करने जा रहे हैं रिप्रजेंटेशन अब इसेट को आप टू पॉम में रिप्रजेंट कर सकते हैं वन रोस्टर पॉम रोस्टर आप इसी को टैबलर पॉम में कहते हैं और सेकंड सेट बिल्डर पॉम सेट बिल्डर पॉम इस फॉम को डिस्क्राइब करने के लिए आप वेल डिफाइंड वेल ओरर्ड गलेक्ट ऑब्जेक्ट को उनली लिस्ट कर देते हैं पॉम लिए टेबल बना लेते हैं पॉर एक्चंपर जैसे अभी आपने सेट लिया था आप ए ए आई ओ यूँ तो आपने बोमेंस ऑफ इंग्रिश अलफाबेट को करेक्ट किया प्रिक्ट सेट फॉम हो गया आपने उनको डिस्ट कर दिया ऐसा पॉम कराएगा रोस्टराट टेबलर फॉम कि अब करेक्शन करने के रूढ़ को कर दिया हो किस प्रॉकपर्टी के एकोरड़िंग किस करेक्टिर से और पहर परणिग आपने करेक्ट किया है उसको रिपिजन कर देना क्याना है सेट वेल्डर फॉम तो सेम सेट को सेट फिल्डर फोर में रिपलेंट करते हैं तो कुछ ऐसा रखते हैं कि एक्सेट है क्यासा ऐसे एलिमेंट से एक्सेट है और एक्सेट रस्ट है यह स्थ्याट का साइन है अग्सेट रस्ट एक्सेट इसे मौल रॉब इंग्लिश अलफाबेंट के निग्सेट को जिस प्रॉपर्दी के एक्वार्डिंग जिस करेक्टर के एक्वार्डिंग करेंट आए उसको रिपलेंट कर देना शेक्ट बिल्डर पॉंप और उनली लिस्ट कर देना टेबल परा देना रोस्टेराइट टेबलर पॉंप सब मोर एक जाम्प लेते हैं सिर्दी जैसे मैंने ले लिया 1, 4, 9, 16, 25, 36 सेंट सेट को सेंट बिल्डर फॉंप में लेते हैं आप देख रहे हैं कि मैंने सम इलिमेंट को करेक्ट करके लिस्ट किया कि यह टेबलर पॉंप है और कैसे इलिमेंट है वीजार स्क्वार्स आप परस्ट सेक्स निच्रल नंबर अभी रिस्ट कर यह मैंने स reconcile here पॉंप इलिमेंट वह ड हूंद वास दो न, X belongs to M and X is a square of a natural number where X less than or equal to 7 sorry less than 7 X kya है? X natural number को belong कर रहा है और है क्या square of the natural number right बल्कि हम ऐसा कर सकते है X is a square of natural number less than 7 तो 1 का square 1 2 का square 4 3 का square 9 समझ क्या होगे? ठर्ट मैंने आसा ले लिए अब मैं बारे सेफिल्टर को में इविजन करा हूँ ठर्ट चर्ट को X is such that X is a 0 of quadratic अब करने पर जो जीरो जाएंगे उनका सेट है तो रोश्टर फॉर्म या टेबलर फॉर्म है आप कैसे रिफिजन करेंगे? आपने इसको साल्व कर दिया X is 12 minus 5 X plus 6 is equal to Q तो यह ऐसा कुछ हो गया अपने X common लिया X minus 2 minus 3 common लिया X keep to value that I need to add 3 तो अपने simply ऐसा का लिया इस रोश्टर आइ जबलर फॉर्म है सब मोरे जांप लेते हैं जैसे मैंने बंग सेट लिया ऐसा 1 2 ना से दुबात करती 2 3 5 5 7 11 13 17 19 अभी मैंने लिश्ट करती है किसको लिश्ट करती है 2 3 5 5 7 11 13 17 19 अब आप समझ क्या हुआ हुआ है अच्छली एक इस सेट आप प्लाइन नंबर्स वेल यह से प्लाइन नंबर सब्सक्राइन नंबर्स अभी मैंने प्लाइन नंडे 10 10 11 11 11 11 11 12 12 12 14 एंड एक्सिज लेसर थैन ट्विंटी तो केवल करेक्शन को लिस्ट कर देना क्लेक्ट के हुए अबजेक्ट को केवल की फार्म में राइड ना कर देना रोस्टराइट टेबलर फार्म आप इस शक्राइड और जिस रूल के अकॉर्णिंग जिस करेक्टर के अकॉर्णिंग आपने करेक्ट किया उस रूल को राइड डाउन कर देना देरेक्ट सेट बिल्डर फार्म ऐसे आप वन फार्म को अधर फार्म में इंटर्चेंज कर सकते हैं क्लिए नाओ इस सबसे इंपोर्टन बात को समझते हैं आप इसी सेट को रिपिजेंट करने हैं लाइक मैंने आसा पुछ सेट लेलिया पीक्यू आप तो अगरब इलिमेंट का और चेंज कर दें या इलिमेंट को रिपीट कर दें तो तो तेरि नो इपैक्ट इन कलेक्शन आप अब जेक्ट तो तो सेम चेट को मैं ऐसा भी कह सकते थे पी आर क्यों हम ऐसा भी क्या सकते थे यूपी आर और चेंज करने का अभी भी सेटें में एलिमेंट को रिपीट करने या इससी ईलिमेंट का और चेंज करना या किसी उलिमेंट को रिपीट करनें से वही उपक्त नहीं पड़ेगा नौट किन अड़कर अग में डिसकस का ताम ताइप साफ से तुस सब से पहले से Security कर आनिए है एंब्तिए ओरन से नहीं ची इसमझ में आ रहा है नाल मेंस नो इलिवेंट इंपी मेंस नो इलिवेंट इक मेंस अचेट अचेट विच इस विच कंसेश्ट विच कंतें नो इलिवेंट इपा दोजलन लीवेंट लीवेंट इशीकों विच विच विचुडरि बोटें नल और एंटि विच आथ सट अधिलिवेंटेख भाई इपिलिवेंटेख भाई भचानल सेटकों रिपेज़ेंट क्या करेंगे इते रिपेजेंटेट बाई कि पाई डिस्टिम्बल टिसना हों अपिस्टिम्बल है फाई का जी यो को आपने जी रोप एक पार दिया क्यां गया वाई या भी वाई से रिप्टेम करेंगे या ओनी भी आप में ऐसे क्यों इंट पना दिया गल्थी से भी स्पाइब को कर देखेंगे कुछ मत करेंगा अग्जांप आप इंपाइन नंबर अग्जांप परम सकते हैं यह मैंसे आपको समझना है आपको अपना प्रेक प्लियर करना लग नहीं करना है जैना देखेंगे आपका से एक्जांप परमना सकते हैं मैंने क्या धे लिए लग एरी लेस से एक्जांप यह सिस तख द्इख र columns न气 मझ में आपको अग्द आपको अग्द सेक्टो्य। यह द्रोल नंबर और है अग्सी común को ज्याक्तुत कोई ऐसा निचरिंड नंबर है जो फोर सिब्टर है इसा नवैड है दो न वाग्य रिमेंदे जो अटमकर ने में जो रिमेंदे जो रिमेंदे अनाओ एक्जम्पल एक्पलिया प्ली X is such that तो आगरो बाई X इच कर तो 3 बट X नॉट इककर तो 4 ऐसा से पो गया Null set Impty set क्योंकि solve करने पर X की वैलो क्या की 4 और यहां क्या कर रहा है बट X is not equal to 4 Another example मैंने ले लिया X is such that X ऐसा है 7X is equal to 14 बट X is not equal to 2 अब आप पूरी देख रहे है क्या सब से बन गया Null set और इंपीश है One more example area मैंने X is such that X ऐसा है X ऐसा है X ईजल और नमने ऐसा एक आप एक एक X इजल X और प्वाद्ट लेडी प्रेसिडेंड लेडी प्रेसिडेंड और अमेरिका क्या आप कुमारम है कि अभी तर वोई भी लेडी अमेरिका में प्रेसिडेंड नहीं बनी है इसका मतलब ये सेट कैसा हुआ ये सेट भी नलाग इंटी सेट है प्रियर ये था आपका नल सेट नाव अमंग डिसकस करेंगे सिंगल तंसेट सिंगल तंसेट जैसा नेम वैसिली देपिश्ट सिंगल इस बन यावरर सिंगल तंसेट यापिज यापिज शिंगल तंसेट में कितने इलेमेंट होगे इस इंगल यापिज बनी दिमेंट a set which consists of one element called single concept called single concept and when you say one element contain a wrap so what I have a single concept and I have to talk about in the same book is a written content why I am coming back at से अगर कहीं आपने फाइल को कर दिया तो अब यह नल से नहीं रह दिया अब यह बन गया है सिंबल तब से क्यों विगार इटिटी करेक्शन आप सिंबल्स आप मैंटमेटिक्स वाही मैंटमेटिक्स एक सिंबल है और इस सेट में कितने इलिमेंट है आप यह क्या मिंगा सिंगर्टन सेट समूर इचंपल देखे है जैसे मना ऐसा नहीं दिया ए इसे त्थासे एक सिससर्थ एक सिंग्स है एक सिंग्स क्यों नंबर आप एक सिंग्सिंग लिगटर दैन पर लेस्टवन इसंग्स इसका अंसर क्या हो गया फाइब दैकित अनली बादिने मैं एक सब्सक्राइब है और तोर से बेटर सिक्से लेशा है तो हम मैं नेच्छा नमबर ञेशा जनली से और नेच्छाइ ध।ா क् लेच्छा हेमごों क्या खुट द peng नेच्छा नेकर प्सक्राइब प्सक्राइब कुटनो। म्यyczा नम टॉत दो थाया या सिमरत जे तो कि साल कने विट अजय का अजय का जान टी ओडिए बनीव इन एक इस तो आप 7 इस तो कर दो 14 एक स्कौंग 2 बनीव इन एक तो आज एक्सिस अग्वेशन एक्सिस अग्वेशन नेगिवेशने अग्रेट इंडिया अब यह कैसा सथ है सिंगर्टम्स है क्योंकि इसका आंसर के है उली वह वालिमेंट के है प्रतिवाब पार्टेल इसके लिए आपको नारज होना दरूली है जीके का तो सिंगर्टम्स अपको क्या ओड्याओ असेट तेन्ध नी्मोन इल्मेंट काल्टम्सेट नेग्डिग अब इनक्टम्सेट है next set है, final set, sabkuした उसके ने में है, finite means, definite number of element, a set consists of definite number of element which can be जिसको आप निच्वर नंबर की हर्फ से काउंट कर सकें मैंने एनी सेट में आप नंबर अप इलिमेंट्स को डिफाइन कर सकें कई यसा शेट होजा एका ते रहा चाहर जाएगा ?탄िकस्ट पर बाइं हो जाएगा ? exercise which is a day of the week now how many element there are seven elements Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday and Sunday अन्हों से लिए मनें एक्सिस सब्सक्राइब एक्स इजर मंट और पर देंडरियर अधनरियर ऐन एक्सिस सब्सक्राइब एक्सितर टित नंबर ऑपिर्ण आप्रिय। यून शेप्टेंबर राइब नंबर तो देफिन नंबर आपी रिटन्स हो गए अगें क्या हूं क्या फाइनल सेट अपनी सेट आपने ऐसा ले लिया 2, 4, 6, 8, 10, dot, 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 98, 100 Now, it is also a finite set, because it is a set of, natural event number, equal or lesser than 100 यह definite number of events हैं, result क्यासा सेट हैं, finite set अब यही पर आप समझें, cardinal number of a finite set हैं, any finite set का, cardinal number क्या हैं, तो number of elements in a set, called its cardinal number, and it is denoted by, as such, जैसने का, M8, इसको रिट करेंगे, cardinal number of set A, that is set A के, number of elements, for a jumper, जैसे, first set का, cardinal number बता हूं, इह क्या सेट हैं, collection of models of invisible format, तो cardinal number of set A क्या हो गया, M8, इसको फाइब, number of elements set A नहीं क्या है, 5 तो इसका cardinal number हो गया, जैसे जैसे सेगेंड सेट है, X is a day of a week, तो cardinal number of set B क्या होगा, 7, because number of date in a week कितने है, 7, similarly, आप C and B क्या भी, cardinal number बता सकते हैं, right, तो simply cardinal number of set का में नहीं क्या है, number of element of that set, now, अब हम डिसकस करेंगे, equivalent set, बड़ा ही continuing है, what are equivalent set, if A and B two sets, have same cardinal number, that is same number of element, coin, equivalent set, अब confusion क्या होना है, में कार two sets A and B, equal number of elements रखते हैं, में उनके cardinal number same है, तो वो कहलाएंगे equivalent set, अब आम तोर पर क्रिफ्यूज हो जाते हैं, कि यह two sets में identical elements रखते हैं, बिलकुल नहीं है, उनली number of elements से होना चाहिए, पर एंपल, मैंने one set रखते हैं, A, A, E, I, O, U, set of moments of English alphabet, and set B, 2, 3, 5, 7, 11, set of first five prime numbers, to now cardinal number of A, 5, okay, 5 element, and cardinal number of B, also 5, here also 5 element, to set A and B, equivalent set okay, set A and B, equivalent set okay, because cardinal number of set A, equal to, cardinal number of set B, or equal to 5, clear, अब अब यही पर समस्ते हैं, equal sets, what are equal sets, equal sets क्या हैं, two are more sets, having identical elements, called impulsors, मैंने पहले ही काम, किसी set को repeat करते वक्त, उसके element का order change हो जाए, है, या किसी element को repeat कर देते हैं, तो set पर low it है, to set A, एसा का PQR, set B, P R Q, set C, P R Q P R, now set A, set B, set C, set B, allah, equal sets, क्यों, तो कि सभी set में identical elements हैं, same elements हैं, ऐसे set क्या कराएंगे, equal sets, right, अब तक आपको clear हो गया, set के बारे में, set को represent करना, यह एक टैबलर form, set builder form, types of set में, null set, singleton set, finite set, साथी साथ, equivalent set, equal set, अब हम बात करते हैं, infinite set, infinite set के हैं, infinite set, जैसा उसका नाम है, means, finite means definite, or infinite means indefinite, if a set have indefinite number of women, or event, then call, infinite set, पृप्जुंक्र मेनक्वी असासे के लिए, क्याने का मतलब एक ऐसा सेट जिसमें आप नमबर ऑफ इलमेंट को काउंट नहीं कर सकते इलम नहीं कर दो नहीं कर दो जाओ मैंने है उता एक कुछ एक आ शो टर एक सेट एक सच्ध एक सव्च एक आप एक राइब अब क्या प्रका सकते हैं कितने प्राइब नंबर से अनिक काउंटेबल कैसा सेट बन गया इन पानाइट सेट दी मैं ने अधर एक्ट पले या एक्सिस सजट एक्स किजे रियल नंबर एक्स कैसा है रियल नंबर एंड एक्सिस लेज़ा दना इंपर दू फिप्टी अब रियल नंबर की बात कर रहा है सब्सक्राइब उसक्राइब दमर्य एक्स नंबर नंबर एक्सिसन सब्सक्राइब एक्सिसन सब्सक्राइब, लाइसा रिया मैंने, 2, 4, 6, 8, dot dot dot, x is a set of, even nature number, again क्या है, uncountable number of elements, क्या वन गया, infinite set, clear है, आज की date में, इस first part में, मैंने set, types of set को discuss किया है, set की next class में, subset of set, universal set, number set, super set, इन सब किमारे में बात तो, thank you.